अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, this is Kiran Khan. आज आपके लिए एक बहुत मज़ेदार सी हरे मसाले की fish fry की recipe लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि recipe आपको पसंद आएगी। तो fish fry के लिए सबसे पहले रिक्वायर्ड होती है हमें, ऑब्वियसली फ़िश रिक्वायर्ड होती है। और फ़िश को मैंने अच्छे से धो लिया है और इसको फिर मैं कट लगाऊंगी यहाँ पे। और कट लगाने के बाद इसमें मैं लेमन और हल्दी लगाऊंगी। लेमन, नींबू और हल्दी हम फ़िश पे इसलिए लगाते हैं कि उसके लगाने से जो फ़िश की स्मेल होती है, एक टिपिकल सी स्मेल आती है फ़िश में से, वो स्मेल जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो इस तरह से मैंने फ़िश लेके इसको कट लगा दिए हैं। आप छोटी अगर फ़िश है आपके पास तो आप उस पर टू टू थ्री कट्स जो हैं वो लगा सकते हैं। कट लगाने का मकसद ये होता है कि जो भी हम मसाला लगाएं वो फ़िश के अंदर तक रच बस जाए। तो इस तरह से आपने कट लगाने हैं फ़िशेज़ को। और जितनी भी फ़िशेज़ मेरे पास हैं उन तमाम फ़िश को मैं इस तरह से कट लगाती चली जाऊंगी। आप देख सकते हैं बहुत केयरफुल होकर लगाना होता है। अक्सर जो है वो नाइफ़ जो है वो हाथ पे लग जाती है, तो बी केयरफुल, अपनी हिफाजत कीजिए क्योंकि आप सेहतमंद रहेंगी, आपके हाथ पाँव सब सलामत रहेंगे, कट what से महफूज रहेंगे, तो तभी आप अच्छी कुक बन सकती हैं। अदरवाइज़ हाँ, कोई नुकसान हो गया तो दोबारा फिर आप वो डिश नहीं बनाएंगी। ओके जी, हमारी फ़िश को कट लग चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं लेमन डाल दूंगी निचोड़ के। और पूरी जितनी भी फ़िश है हमारे पास, मेरे पास तकरीबन वन के जी फ़िश है और इसके लिए I think one lemon जो है वो इनफ है। लेमन निचोड़ते हुए किसी भी हांडी में लेमन डालते हुए ख़याल रखा करें कि लेमन के बीज ना जाएं, क्योंकि लेमन के जो बीज होते हैं वो कड़वे होते हैं और उससे आपकी हांडी जो है वो ख़राब हो सकती है। सो इस मामले में बी केयरफुल। अब मैं इसमें हल्दी डालूंगी और हल्दी डालने के बाद मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से मैश करूंगी ताकि हल्दी और नींबू जो है, नींबू का रस जो है वो जितनी भी फ़िश हैं उन तमाम पे अच्छे से लग जाए और अच्छे से रच बस जाए। हल्दी और नींबू जो है इसमें लग चुका है। अब मैं इस मछली को कुछ देर के लिए, तकरीबन आधे घंटे के लिए छोड़ दूंगी ताकि इसमें नींबू और हल्दी रच बस जाए। उसके बाद मैं इसे वॉश कर लूँगी। मछली मैंने धो ली है। उसके बाद मैंने ये एक नीचे प्लास्टिक का बॉल रखा है, उसके ऊपर एक टोकरी रख ली है और जो धुली हुई मछली है वो मैं इसके ऊपर रखूँगी ताकि जिस जो इसमें एक्स्ट्रा वाटर है वो भी सारा ड्राई हो जाए। उसके बाद मैं इसको ड्राई करने के बाद इसमें मसाले लगाऊंगी। फ़िश मेरी बिल्कुल ड्राई हो चुकी है, इसमें अब बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसमें मैं मसाले लगाऊंगी। पहले मैं इसको कन्वर्ट कर लेती हूँ एक और बॉल में, उसके बाद मैं इसमें मसाले लगाऊंगी। मछली में जो मसाले लगाने हैं उनमें सबसे पहले है मेरे पास पुदीना। ये तकरीबन आधी गड्डी पुदीना है जो कि मैंने पीस लिया है, बारीक पीस लिया है ये। इसके बाद मेरे पास हैं हरी मिर्चें, ये चार से पाँच अदद हरी मिर्चें हैं, ये तेज़ वाली हरी मिर्चें नहीं हैं, इनको भी मैंने हल्का मोटा पीसने के बाद इसमें डाल दिया है। इसके बाद तकरीबन मेरे पास दो टेबल स्पून पिसा हुआ, कुटा हुआ मेरे पास लहसुन है, ये भी हम फ़िश में डाल देंगे। और इसको डालने के बाद मेरे पास मौजूद है धनिया, क्योंकि हम हरे मसाले की फ़िश बना रहे हैं तो इसमें धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें मस्ट हैं। धनिया जो है ये भी मेरे पास तकरीबन आधी गड्डी था और इसको मैंने पीस लिया था। इसके अलावा जी मेरे पास लेमन जूस है, जो कि आधा जो लेमन है उसका जूस था मेरे पास, वो मैंने इसमें डाल दिया है। इसके अलावा जी इसमें मैं डालूँगी लाल मिर्च जो है, लाल मिर्च का जो पाउडर है वो तकरीबन मैंने डेढ़ चम्मच डालना है इसके अंदर। और थोड़ा सा इसमें मैंने हल्दी पाउडर डालना है, ज़्यादा हल्दी इसलिए नहीं डालनी कि हम इसमें हल्दी ऑलरेडी डाल चुके हैं। इसके बाद मेरे पास ये नमक है। नमक आप अपने जितना आपको टेस्ट हो नमक का वो डालें। ये मेरे पास भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा है, इसको पहले मैंने तवे पे सेक लिया था, उसके बाद पीसा है। अब इसमें आपके सारे मसाले डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और जब मछली में जो हमने कट लगाए थे, स्पेशली कोशिश कीजिए कि जो मसाला है वो उस कट के अंदर आप भरें, फिलिंग करें। जहाँ जहाँ जो फ़िशेज़ के जितने भी पीसेस हैं उनमें अच्छे से आपने जो मसाला है उसको रगड़ना है। फ़िश को मसाला लगाने के बाद एक से डेढ़ घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए आपने छोड़ देना है ताकि जो भी मसाला है वो उसमें रच जाए। अब हमारी फ़िश को मैरिनेट हुए एक घंटा हो चुका है और जो मसाला है वो इसमें अंदर तक अच्छे से रच बस गया है और इसकी लुक जो है वो बिल्कुल चेंज हो गई है। अब इसमें मैं थोड़ा सा आटा जो है वो इसमें छिड़कूंगी ताकि जो जब हम इसे फ्राई करें तो ये पैन को चिपके ना। आप इसमें बेसन भी लगा सकते हैं, बट क्योंकि मैं कंफर्टेबल रहती हूँ आटे के साथ तो इसलिए मैं इसमें आटा जो है वो इसमें मैं लगा देती हूँ और ये इस तरह की कुछ इसकी लुक आएगी। और हरे मसाले की जो फ़िश है वो अब रेडी है कुक करने के लिए। अब हम इसे अच्छे से खुले ऑयल में फ्राई करेंगे।
गरम हो चुका है और अब हम इसमें अपने जो फ़िश हैं वो इसमें लगाएंगे। और इसी तरह से हम अपनी सारी जो फिशेज़ हैं उनको फ्राई कर लेंगे। अब इसको मैं बोथ साइड से अच्छे से कुक करूँगी और उसके बाद फिर इसको मैं सर्विंग के लिए निकालूंगी और फिर आप लोगों को बताऊंगी कि इसकी फाइनल लुक क्या आएगी। फ़िश मेरी कुक हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, मेरे पास से हमारी फ़िश जो है वो तैयार है।
Fish निकालने के बाद हम इसमें दूसरी फिशेस डालेंगे और उन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसी तरह से सारी फिशेस को फ्राई कर लेंगे। सो जनाब, हमारी मज़ेदार हरे मसाले की fish fry जो है वो तैयार है। इसको मैं टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। टमाटर की चटनी के साथ सर्व इसलिए कर रही हूँ कि ऑलरेडी ये हरे मसाले की फ़िश है, इसमें धनिया पुदीना ऑलरेडी बहुत डला हुआ होता है, तो इसलिए टमाटर की चटनी के साथ ये बहुत टेस्टी और डिलीशियस लगती है। उम्मीद करती हूँ कि आज की recipe आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Thank you.